मैं हूं नफीसा खान और आप देख रहे हैं Boldsky. धर्म और आध्यात्म की कड़ी में आज हम आपके लिए लाए हैं विशेष जानकारी काल सर्प योग दोष से जुड़ी, और इसे साझा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आचार्य प्रमोद मिश्रा जी। आचार्य जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार
आचार्य जी, सबसे पहले तो ये बताएं, काल सर्प दोष योग है क्या?
जी। अगर हम बात करते हैं काल सर्प योग दोष की, तो सर्वप्रथम हमारे जितने दर्शक हैं उन दर्शकों को अभिनंदन वंदन करता हूँ। कहते हैं कि ये दोष जो है इसकी उत्पत्ति भी शंकर जी के द्वारा ही है और इसका निदान भी शंकर जी के द्वारा ही है, भगवान भोलेनाथ। तो काल सर्प योग दोष क्या है, इसके बारे में जो जन्म Kundli होती है, जन्म Kundli में लगन से लेकर के द्वादश भाव तक राहु और केतु के मध्य अगर सारे ग्रह बंध जाते हैं, यानी बीच में आ जाते हैं, तो इसी को काल सर्प योग दोष के नाम से जाना जाता है। उसका नाम दिया गया Jyotish शास्त्रों ने, Jyotish योगियों ने। और अगर इसमें दो तरह के होते हैं विशेषकर काल सर्प योग, क्या होता है, राहु उसकी चाल उल्टी होती है राहु और केतु की। राहु अगर आगे है यानी कर्क से मिथुन में, मिथुन से वृष में, वृष से मेष में, ऐसी चाल अगर उल्टी चाल है राहु केतु की, तो अगर राहु आगे है केतु पीछे है, तो यह जो है पूर्ण काल सर्प योग बनता है, जिसका नाम होता है उदित काल सर्प योग। और अगर केतु आगे है और राहु पीछे है, यानी केतु पूंछ है और राहु उसका मुंह है, अगर केतु आगे है और राहु पीछे है, तो यह बनता है अनुदित काल सर्प योग, जो कि प्रभावशाली नहीं होता है। अगर पूर्ण काल सर्प योग है, उदित काल सर्प योग है, पूर्ण प्रभावी होता है, प्रभावशाली होता है। और अगर अनुदित है तो वही काल सर्प प्रभावी नहीं होता है, उससे विशेष कर डरने की आवश्यकता भी नहीं होती है। क्या होता है काल सर्प योग उदित हो या अनुदित, ऐसे लोगों को भगवान शिव की पूजा करते रहना चाहिए। अपने इष्ट देव जो हैं भगवान शिव को भी बनाना चाहिए, उनकी पूजा करते रहना चाहिए, उससे हमारा जीवन धन्य हो जाता है। जीवन में कैसी भी विघ्न या बाधाएं हों वो अपने आप ही निकलती रहती हैं, अपने आप ही समाप्त होती रहती हैं। अगर जिनके इष्ट देवता भगवान शिव हों, भगवान शंकर हों, जिनके जो है कहते हैं भुजगेंद्र हारम, जिनको जिनके हाथों में भी और गले में भी, जटा में भी और हार के रूप में भी सर्प ही हैं, तो उनका ऐसे जो भक्त हैं जो भगवान शंकर जी को प्रिय मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, अनुष्ठान करते हैं, तो कहते हैं कि जो है अकाल मृत्यु वो मरे जो कार्य कर, काल करे चंडाल का, और काल उसका क्या करे जो भक्त है महाकाल का। तो जो महाकाल का भक्त हो तो उनके ऊपर विशेषकर काल सर्प योग प्रभावी नहीं होता है। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं उसका ध्यान जरूर देना चाहिए, Kundli का विश्लेषण अवश्य कराना चाहिए।
जी।
जी
आचार्य जी ये बताइए, काल सर्प दोष योग का नाम सुनते ही लोग डर जाते हैं, तो इससे डरने की ज़रूरत है या फिर इसका कुछ फ़ायदा भी होता है अगर आपके जीवन में ये है तो?
जी, बहुत बढ़िया प्रश्न किया आपने। क्या होता है कि जितने हमारे दर्शक हैं कहीं ना कहीं लालसा लिए बैठे होते हैं इस बारे में कि क्या विशेष आज नई जानकारी क्या है, नया ज्ञान क्या है, तो उसके बारे में आपको मैं बताना चाहता हूँ कि काल सर्प योग जो आपको विशेष डरने की आवश्यकता नहीं होती कि आप डरें ही, क्योंकि अगर डरेंगे तो उसे लड़ेंगे कैसे, उसका निदान कैसे होगा। तो आपको निदान प्राप्त करना है, डरना नहीं है। क्योंकि काल सर्प योग चाहे उदित हो या अनुदित, अगर उदित है तो उसकी शांति कराएं। भाई अगर बीमारी कोई शरीर में हो रही है, कोई समस्या हो रही है, तो समस्या का निदान करें, ना कि उससे डरें। अगर डरेंगे तो निदान कैसे करेंगे आप। और अगर अनुदित है तो विशेष डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप अगर काल सर्प योग अनुदित है और फिर भी आपके जीवन में कुछ न कुछ विघ्न बाधाएं अगर आ रही हैं, काम नहीं हो रहा है, तो Kundli की जो दशाएं होती हैं, महादशा या अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा, उन दशाओं का विश्लेषण अवश्य कराएं। एवं लग्नेश के ऊपर ऊपर और पंचमेश के ऊपर, दसमेश, एकादश एवं भाग्य स्थान यानी नवमेश, इनका विश्लेषण करना आवश्यक होता है। अगर इनका विश्लेषण ठीक ठाक से हो जाता है तो शायद ये मेरा मानना है कि कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। जी
आचार्य जी, काल सर्प दोष के कुछ नुकसान भी होते हैं, किस तरह के नुकसान होते हैं जीवन में?
जी, अगर काल सर्प योग जो बन रहा है यानी राहु और केतु के मध्य, अगर अगला ग्रह राहु है और लगन में बैठा हुआ है, तो लगन से लेकर के द्वादश भाव तक, लगन में, द्वितीय भाव में, द्वितीय भाव लगन तो आपके ऊपर होता है निर्भर, शरीर के ऊपर, द्वितीय धन से संबंधित, तृतीय भाई बंधु से संबंधित, चतुर्थ सुख से संबंधित एवं माता पिता से संबंधित, और पंचम भाव विद्या और संतान से, छठा भाव रोग और शत्रु से, सप्तम भाव विवाह और पत्नी से, अष्टम भाव आयु से, नवम भाव जो है भाग्य से और धर्म से, दसम भाव धर्म और पिता से, एकादश भाव आय से और द्वादश भाव व्यय से। अब इन भावों में अगर बारह भावों में कहाँ काल सर्प योग बन रहा है, ये विश्लेषण कराने की आवश्यकता होती है। जहाँ जिस जिस भाव से काल सर्प योग बन रहा होता है, उस उन भावों को वो प्रभावशाली बनाता है, उनमें वो नुकसान देता है। और यही अगर केतु आगे है, राहु पीछे है, तो ठीक इसका जो हमने अभी बताया आपको, इसका ठीक उल्टा फल होता है। जी।
तो आचार्य जी, काल सर्प दोष के लिए कोई विशेष उपाय बताएं आप हमारे।
दर्शकों को, सभी दर्शक को मैं नमस्कार वंदन करता हूं, क्योंकि क्या होता है कि आप को विशेष उपाय बताने जा रहा हूं, तो बड़े ध्यान से सुनिएगा। अगर सुनेंगे तो भी उसको आप अपने जीवन में पालन कर पाएंगे, जीवन में लागू कर पाएंगे। देखिए, विशेष उपाय क्या होता है। विशेष उपाय ये होता है काल सर्प योग का कि कहीं जैसे नज़दीक स्थान, अगर आप जो उत्तर भारत में रहते हैं तो उत्तर भारत में नीलकंठ महादेव का मंदिर, वहाँ दर्शन करना, उनका अभिषेक करवाना, एवं मथुरा के पास वृंदावन में जो है एक मंदिर है, गरुणेश्वर महादेव मंदिर। तो गरुणेश्वर महादेव मंदिर में वहाँ जाकर के वहाँ अभिषेक करवाना, उनका दर्शन करना, ये विशेष है। अगर आप जो है महाकाल के आसपास रहते हैं, उज्जैन के आसपास रहते हैं या जो है नासिक के आसपास रहते हैं, तो वहाँ जाकर के भगवान शंकर जी का दर्शन करें और अभिषेक करवाएं। इसके बाद घर में आएँ और घर में जो है उचित उचित संख्या में सवा लाख का महामृत्युंजय मंत्र का पाठ श्रद्धा और विश्वासपूर्वक करवाएं एवं नियम का पालन करते हुए कार्य करें। आपका संपूर्ण काल काल सर्प योग जो दोष है वो समाप्त हो जाएगा, जीवन में कोई विघ्न बाधा नहीं आएगी। फिर भी हर सावन के महीने में कुछ न कुछ उद्देश्य जो है काल सर्प योग के उद्देश्य करते रहना चाहिए, चाहे वो अभिषेक हो, चाहे वो मृत्युंजय का पाठ हो, चाहे वैसे ही नॉर्मल पूजा आप करवा सकते हैं, कर सकते हैं। जी।
आचार्य जी, काल सर्प दोष के बारे में इतनी विस्तार से जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ आचार्य प्रमोद मिश्रा जी। उम्मीद करते हैं कि अब से आपको काल सर्प दोष से इतना डर नहीं लगेगा और अगर आपकी ज़िंदगी इसके प्रभाव में है तो आपको इसका निवारण भी मिल गया होगा। इसके अलावा भी अगर आपकी ज़िंदगी में कोई कठिनाई है, कोई बाधा है, तो आप नीचे फ्लैश हो रहे नंबरों पर हमारे आचार्य जी से संपर्क कर सकते हैं। इसी के साथ Boldsky पर बस इतना ही।